नमस्कार, मैं सोनिया चौधरी और फिर आ गई हूँ आज आपके सामने नई खबर लेकर और नई अपडेट लेकर। तो स्वागत करती हूँ आपका हमारे official YouTube channel Om Proptech private limited पर। अब हम हम सब वाकिफ तो हैं इस चीज़ से कि नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट की शुरुआत होने जा रही है और उससे जुड़ी बेहद अच्छी खबर ये है कि जिस दिन यहाँ से नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट से विमानों की उड़ान शुरू होगी, उसी दिन 250 इंटरनेशनल कंपनियों का फीता भी कटेगा। 250 कंपनी, एक अनुमान अगर हम लगाएं तो 250 जो संख्या है वो बहुत अधिक संख्या होगी। और जिस तरीके से जब शुरुआत होगी यहाँ पे सारी कंपनीज की, तो एक नज़ारा और एक लोगों के जो सपने थे वो पूरे होते हुए कहीं ना कहीं हमें दिखाई देंगे। तो नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट अब शुरू होने में है, आगामी कुछ महीनों में यहाँ से एयरपोर्ट से विमानों की उड़ान शुरू होगी। वहीं साथियों, हर तरीके से यमुना प्राधिकरण जब नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट की शुरुआत हो रही है तो हर चीज़ को लेकर चल रहा है कि यहाँ पर जो भी सुरक्षा कर्मी आएंगे उनको कैसे सुविधा दी जा सकती है एकोमोडेशन के लिए, रहने के लिए, या और अन्य जो सुविधाएं हैं उन्हें कैसे दी जाएंगी, उस पर भी ध्यान दिया जा रहा है। तो बहुत अच्छी अपडेट है। बाकी यही नहीं कि एयरपोर्ट सिर्फ शुरू होगा, एयरपोर्ट शुरू होने से पहले पहले कनेक्टिविटी की बात करें, लाइट की बात करें, या जो भी यात्री हैं उनको कैसे सुविधाएं दी जाएंगी, जो यहाँ पर सुरक्षाकर्मी तैनात रहेंगे उनको कैसे सुविधाएं दी जाएंगी, और वहीं अप्रैल पार्क जो बनने जा रहा है उसमें सबसे ज़्यादा जो रोजगार मिलेगा वो महिलाओं को मिलेगा। तो यमुना प्राधिकरण ने साफ बोला है, जो गलतियां नोएडा, ग्रेटर नोएडा में हुई वो यमुना प्राधिकरण में नहीं होंगी और वो हमें दिख रहा है। यहाँ का भविष्य जो है आने वाला समय, भले ही लगे अभी दो तीन चार साल का अगर हम मान के चलें, लेकिन जो उसके बाद का नज़ारा होगा वो देखने लायक होगा। तो सबसे पहले डाल लेते हैं एक बार स्क्रीन पर नजर। नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट सुरक्षा उपाय, आवासीय व्यवस्थाएं और समग्र सुरक्षा दृष्टिकोण। किस तरीके से नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर जो जवान तैनात रहेंगे उनको किस तरीके से सुविधाएं दी जाएंगी, उससे जुड़ी बेहद अच्छी खबर। जेवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट की सुरक्षा का क्या परिचय है, उस पर एक बार हम नजर डाल लेते हैं। जेवर में बन रहे जेवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट की सुरक्षा का जिम्मा करीब करीब पिचासी पिचासी सौ कर्मियों के हाथों में रहेगा। 8500 कम से कम यहाँ पर सुरक्षा तैनात रहेंगे, सुरक्षाकर्मी जो होंगे। वहीं जिनमें से 4500 जवान सीआईएसएफ के होंगे। अलग अलग कोर के जो जवान हैं वो यहाँ पर तैनात रहेंगे। यमुना प्राधिकरण ने यह सुनिश्चित किया है कि इन सीआईएसएफ जवानों को किसी भी प्रकार की असुविधा ना हो और इसके लिए परिसर के अंदर ही उनके रहने का बंदोबस्त किया जाएगा, क्योंकि जितने भी वहां पर लोग रहेंगे जवान, उनको किसी भी तरीके की कोई परेशानी ना हो, लेकिन केवल वही वहां पर रह सकते हैं। ऐसा नहीं है कि वो फैमिली को लेकर वहां रह सकते हैं। इस चीज़ का भी खास ध्यान दिया गया है क्योंकि सिक्योरिटी भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो जो वहां पर ऑन ड्यूटी होंगे उनको सारी सुविधाएं देने का निर्णय लिया है नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर। सीआईएसएफ जवानों को एयरपोर्ट परिसर के अंदर ही फ्लैट्स आवंटित किए जाएंगे, जिसमें उनकी तैनाती और संचालन में सुगमता बनी रहे। ये अच्छा डिसीजन है कि जो भी यहाँ पर जवान रहे तो उनको किस तरीके की सुविधाएं दी जाएं। यमुना प्राधिकरण द्वारा सुरक्षा उपाय, कैसे कैसे सुरक्षा उपाय दिया जाएगा, वो सारी चीज़ें यमुना प्राधिकरण बेहद सहजता के साथ आगे बढ़ रही है। वहीं अभी लगातार लोगों के क्वेश्चन है कि मैम नई स्कीम कब आएगी, अगले महीने स्कीम आ जाएगी क्या? तो अभी थोड़ा समय लगेगा न्यू स्कीम को आने में, तो जब भी स्कीम आएगी हम अपडेट ज़रूर करेंगे, लेकिन अभी हम ये नहीं कह सकते कि जून में आएगी, जुलाई में आएगी, और टाइम भी एक्सटेंड हो सकता है। वहीं प्राधिकरण ने फैसला लिया है कि सीएसएफ जवान जो एयरपोर्ट पर रहेंगे ताकि सुरक्षा व्यवस्था में किसी भी प्रकार की कमी ना हो। मतलब पूरा का पूरा जिम्मा ले रही है यमुना प्राधिकरण कि जितने भी वहां पर सीआईएसएफ के जवान हैं उनको किस तरीके से अंदर फ्लैट्स दिए जाएंगे, किस तरीके से उन्हें एकोमोडेशन दिया जाएगा, किसी भी तरीके की उन्हें असुविधा ना हो, उस पर यमुना प्राधिकरण पूरी तरीके से जोर दे रहा है। जेवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर सुरक्षा का क्या महत्व रहेगा उस पर भी एक बार नजर डालते हैं। जेवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट की सुरक्षा को सर्वोच्च प्राथमिकता दी जा रही है क्योंकि यह देश का सबसे बड़ा हवाई अड्डा बनने जा रहा है। देखियो, देखो बहुत बड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, तो एज अ सिक्योरिटी अगर हम बात करें तो बहुत ज़्यादा चीज़ों पर ध्यान देना पड़ेगा। तो उसके हिसाब से ही यमुना प्राधिकरण सोच रहा है कि सुरक्षा कर्मियों को बाहर आना जाना ना पड़े, क्योंकि बार-बार चेकिंग करना, आना जाना, उसमें बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। तो उसको ध्यान में रखते हुए सुरक्षा पर बहुत ज़्यादा जोर दिया जा रहा है। वहीं कनेक्टिविटी पर भी लगातार चल रही हैं, अभी डीपीआर तैयार हो रही हैं और जल्द ही यमुना जब यहाँ पर एयरपोर्ट की शुरुआत होगी उससे पहले पहले भी काफ़ी कनेक्टिविटी मिल जाएगी जेवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट को, बाकी उसके बाद भी अच्छी कनेक्टिविटी से जोड़ा जाएगा। वहीं फिल्म सिटी भी अगले महीने 15 जून को यहाँ पर इनॉग्रेशन होने की शुरुआत होने जा रही है। कहने में बहुत आसान है, लेकिन जब हम ऑन ग्राउंड जाके देखते हैं तब हमें लगता है, हमें खुद लगता है, अगर हम साल डेढ़ साल पहले की बात करें तो चीज़ें सिर्फ हम बता रहे थे कि यहाँ पर ये वाली इंडस्ट्री आने वाली है, यहाँ पर ये वाली कंपनी रनिंग में होगी, यहाँ पर फिल्म सिटी आएगी। लेकिन अब हम खुद जाते हैं और वहाँ पर उन चीज़ों की शुरुआत होते हुए देखते हैं तो लगता है कि यमुना प्राधिकरण का जो विकास है, अगर वो हम दो से तीन साल की बात करें तो बहुत ज़्यादा मात्रा में विकास किया गया है। बाकी रेजिडेंशियल सेक्टर्स हैं या इंडस्ट्रियल सेक्टर है, बहुत बड़ा एरिया है, थोड़ा समय लगता है डेवलपमेंट करने में। बाकी पूरी तरीके से यमुना प्राधिकरण अब लगा हुआ है जोरों शोरों से। वहीं जो लोग अभी अपने भूखंडों से वंचित हैं उन पर भी ध्यान दिया जा रहा है कि कैसे जल्दी से जल्दी उनको पजेशन दिया जाए। जिनको मिल चुका है उनको प्रॉपर कंस्ट्रक्शन करने का भी निर्माण दिया है, जिनको पोजीशन लेटर भेज दिया उनको रजिस्ट्री कराने की भी चेतावनी दे रखी है यमुना प्राधिकरण ने, और जिनको नहीं मिला है उनकर उन पर भी पूरी प्रक्रिया चल रही है। तो जल्द ही सब लोगों को यहाँ पर जो कह रहे हैं कि अभी हमें कब्जा नहीं मिला है, हर चीज़ से राहत मिलेगी, लेकिन थोड़ा समय देना और पड़ेगा। वहीं हमने बताया कि जेवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट की सुरक्षा में पिचासी सौ कर्मियों की भूमिका अत्यंत महत्वपूर्ण है। पैंतालीस सौ सी I S F जवान शामिल होंगे और यमुना प्राधिकरण ने सुरक्षा को सर्वोच्च प्राथमिकता दी हुई है। तो इसमें यही अपडेट कि किस तरीके से इंटरनेशनल एयरपोर्ट के आसपास सुरक्षा के लिए, सिक्योरिटी के लिए चीज़ों की शुरुआत होने जा रही है। और जब नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट की शुरुआत होगी तो जिन लोगों के लगातार कमेंट थे उन लोगों के भी सवालों के कहीं ना कहीं जवाब उनको मिलेंगे। बाकी जिन्होंने इन्वेस्टमेंट किया है उनको फ्यूचर पता है। बाकी हर वीडियो में या हर अपडेट में मैं यही बोलती हूँ, समय अच्छा है यमुना प्राधिकरण में इन्वेस्ट करें आप। और पर्टिकुलर ये नहीं कि आप रेजिडेंशियल लें, कुछ भी आप लें। यहाँ पर सेवन परसेंट किसान कोटा सेमी कमर्शियल प्लॉट आप ले सकते हैं, इंडस्ट्री में आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, इंडस्ट्री यहाँ पे शुरुआत कर सकते हैं अपनी। बाकी रेजिडेंशियल है ही, कमर्शियल में आप कर सकते हैं और एग्रीकल्चर लैंड में भी आप जा सकते हैं। बहुत सारे ऑप्शंस हैं। आबादी से बची हुई वाली जो ज़मीन होती है वो भी एक बेहतर इन्वेस्टमेंट साबित हो सकता है। अधिक जानकारी के लिए आप हमसे जुड़ तक जुड़ सकते हैं, नीचे हमेशा हमारे नंबर मेंशन रहते हैं। फिर मिलूंगी कुछ नई खबर के साथ, नई अपडेट के साथ। अब लेती हूँ आपसे विदा और आपका दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।